हज़ार के अंदर earphones ऑलमोस्ट सभी चाहते हैं, पर प्रॉब्लम होता है चूज करने में। What is up guys, मैं हूँ मुम्मी और आज मेरे पास है बहुत सारे earphone जिसका कीमत हज़ार रुपए के अंदर है। मैं इन सबका कंपैरिजन करने वाली हूँ इस वीडियो में और मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए। तो मेरे पास है Senhisser CX one eighty, JBL C two hundred S I, Sony M D R E X one fifty A P, Claw hi five, J B L T double one zero, one more piston fit, Boult Audio Basswood और boAt bass heads two two five. और इन सबको कंपेयर करेंगे चार फैक्टर्स को लेकर, डिजाइन, फीचर्स, बिल्ड और साउंड। पहले स्टार्ट करते हैं ईयरपीस डिजाइन से और यह क्लियर विनर है Senhisser C X one eighty इनके छोटे और इकोनॉमिक डिजाइन की वजह से। J B L T double one zero, Sony M D R E X one fifty A P और J B L C two hundred S I का डिज़ाइन भी बहुत अच्छा है, पर Senhisser C X one eighty जितना एर्गोनॉमिक नहीं। देखने में ये तीनों का ईयरपीस साइज ऑलमोस्ट सेम लगता है, पर J B L C two hundred S I मुझे बेटर लगा इसके राउंड शेप की वजह से। claw hi five और वन मोर पिस्टन फिट का ईयरपीस डिज़ाइन ऑलमोस्ट सेम है, पर अगर आप क्लोजली देखोगे तो वन मोर पिस्टन फिट थोड़ा बड़ा है, पर दोनों का फिटिंग ठीक ही है। और lastly Boult Audio Basswood और boAt bass heads two two five बाकी से कंपेयर करोगे तो ज़्यादा बड़ा है और फिटिंग मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। जैक में किसी का प्रॉब्लम नहीं है, सभी का गोल्ड प्लेटेड है, पर J B L C two hundred S I और claw hi five L shape design नहीं है। फीचर्स के बारे में बात करें तो earphones में मोस्टली सिर्फ इनलाइन कंट्रोल्स का ही होता है और इस Senhisser C X one eighty को छोड़कर सभी के पास है। वैसे तो फोन रिसीव, डिस्कनेक्ट या प्ले पॉज करने का बटन सभी के पास है, पर again Senhisser C X one eighty को छोड़कर पर वॉल्यूम इंक्रीज या डिक्रीज करने का फीचर सिर्फ claw hi5 में है। बटन्स ऑलमोस्ट सभी का सेम फील है, कुछ खास डिफरेंस तो नहीं, पर Boult Audio Basswood का बटन ज़्यादा छोटा और पॉइंटेड है। इसके सिलेंड्रिकल शेप में एक छोटा सा बटन मुझे कंफर्टेबल नहीं लगा। किसी भी केबल में कुछ खास प्रॉब्लम तो नहीं दिखा, टैंगल फ्री है, थोड़ा मोटा या थोड़ा पतला तो है, स्पेशली Senhisser C X one eighty का जो सबसे पतला है, पर अगर आप इसे गाड़ी खींचने का नहीं सोच रहे हैं तो ये भी ड्यूरेबल इनफ है। ओवरऑल सभी का बिल्ड क्वालिटी अच्छा है, अपने प्राइस के हिसाब से कुछ कंप्लेन तो नहीं कर सकते हैं, पर अगर आप पूछोगे डिज़ाइन, फीचर और बिल्ड क्वालिटी में कौन सा बेस्ट है तो मेरा लिस्ट कुछ ऐसा होगा। डिज़ाइन में मैं Senhisser C X one eighty को सबसे ऊपर रख रही हूँ, स्पेशली इसके ईयरपीस की वजह से। फीचर्स ऑब्वियसली ज़्यादा claw hi5 में है, पर बिल्ड क्वालिटी कंपेयर करना बहुत मुश्किल था, पर क्लोज कंपैरिजन के बाद मुझे लगा वन मोर पिस्टन फिट और claw hi5 थोड़ा बेटर है बाकी सबसे। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट साउंड क्वालिटी की तरफ। ऑनेस्टली आठ earphones को एक साथ कंपेयर करना बहुत मुश्किल था और I hope मेरा ये कंपैरिजन आप लोगों को मदद करे। ओवरऑल साउंड क्वालिटी में बहुत क्लोज है claw hi5 और Senhisser C X one eighty. दोनों बहुत क्लियर साउंड प्रोड्यूस करता है। मिड्स और हाइज दोनों का अच्छा है, पर अगर आप ज़्यादा बेस प्रीफर करते हैं तो बेटर है claw hi five. Senhisser C X one eighty clarity में थोड़ा ज़्यादा है पर डिबेटेबल है, पर इसमें प्रॉब्लम ये है कि कुछ गाने में ये डिस्टॉर्ट करने लगता है, स्पेशली हाई वॉल्यूम में, और ये आपको इरिटेट कर सकता है। फिर भी अगर आप इन दोनों को बाकी earphones के साथ कंपेयर करोगे तो दोनों को बीट करना मुश्किल है साउंड क्वालिटी में। claw hi5 और Senhisser C X one eighty के बाद क्लियर साउंड प्रोड्यूस करता है J B L C two hundred S I.
Sony MDR EX150AP और JBL T110 दोनों का क्लैरिटी आर्ग्यूएबली सेम है और अच्छा है, पर अगर आप ये दोनों को JBL C200SI से कंपेयर करोगे तो ये बेटर परफॉर्म करता है, स्पेशली उन गानों में जहाँ हाइस ज़्यादा होता है। और अगर बात करें बेस का तो इन तीनों में से बेटर है JBL T110, फिर Sony MDR EX150AP। JBL C200SI का भी बेस अच्छा है, पर अगर कंपेयर करें तो कम है। नेक्स्ट में है 1MORE Piston Fit। वैसे तो ये भी सेम प्राइस रेंज का है, पर इसका साउंड क्वालिटी मुझे अच्छा नहीं लगा, स्पेशली इसके लोज और हाइज। पता नहीं इन्होंने ऐसा earphones क्यों बनाया है, पर अगर आप इनके हाई रेंज वाले earphones देखोगे तो आपका एक्सपेक्टेशन बिल्कुल होगा। Boult Audio Basswood और Bose BassHeads 225 इस लिस्ट का सबसे सस्ता earphones है, तो इन्हें बाकी earphone से कंपेयर करना फेयर नहीं होगा। वैसे तो दोनों बेस प्रोड्यूस करता है, पर कंपेयर करें तो overall clarity boAt Bass Heads 225 का बेटर है और बेस में Boult Audio Basswood, पर अगेन दोनों का बेस इनफ है। आई होप ये कंपैरिजन आपके लिए हेल्पफुल था, पर फिर भी मुझे लगा एक डिटेल कंपैरिजन चार्ट ऐड करना बेटर होगा और यहाँ जो टॉप में है वो बेटर है। और अगर बात करें प्राइस का तो Boult Audio Basswood और boAt Bass Heads 225 को छोड़कर सभी 800 के आसपास है। claw hi5 का प्राइस थोड़ा ज़्यादा है, फिलहाल 990 का है, पर कंपनी से बात करने के बाद इन्होंने 200 रुपये का कूपन भेजा आप लोग के लिए और वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आखिरी बात, इंस्टाग्राम में शेनिक ने पूछा गिव अवे होगा या नहीं। मैं श्योर तो नहीं था, पर बहुत दिन हो गया तो ज़रूर होना चाहिए, पर ये थोड़ा अलग होगा। वीडियो के टॉप लेफ्ट में आपको एक पोल मिलेगा बेस्ट 5 में से किसी एक को चूज़ करने का। वहाँ जिसका बहुत ज़्यादा होगा उसी का गिव अवे होगा। और गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको सिर्फ नीचे कमेंट करना है और वीडियो को like and share. Result as usual मेरे इंस्टाग्राम पेज में मिल जाएगा, तो फॉलो करना मत भूलना। आई होप ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल था और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल then bye bye.